नमस्कार दोस्तों, योर्स ओन Channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बताएंगे कि आप आप किसी भी पुराने amplifier में, चाहे वो किसी भी कंपनी का हो, उसमें आप जो है Bluetooth मॉड्यूल या Bluetooth सिस्टम कैसे लगाएंगे। तो आज का वीडियो हमारा इसी टॉपिक पे है। तो चलिए हम देखते हैं कि आज हम इसमें किस तरह से ये जो है Bluetooth मॉड्यूल फिट करते हैं। तो दोस्तों, तो उसके लिए हमने ये Bluetooth मॉड्यूल जो है लिया है। ये चाहे तो आप लोकल मार्केट से भी ले सकते हैं या फिर ऑनलाइन अगर आप मंगाना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया है। तो चलिए देखते हैं इसके साथ हमें क्या-क्या मिलता है। तो मैं इसमें आप देख सकते हो, ये हमें एक मेन जो है इसका पैनल मिलता है। तो कीमत इसकी आप जैसे जानते हो डेढ़ सौ रुपये के लगभग आपको मिल जाएगा। और इसके साथ एक रिमोट है और दो केबल्स आती हैं, जिसमें एक जो है ऑडियो आउट के लिए और दूसरी जो है ये जैक जो है ये पावर के लिए है। तो साथ में हमें एक छोटी सी चीज़ और चाहिए, ये आईसी जो वोल्टेज रेगुलेटर है अठहत्तर जीरो पाँच, तो ये भी हमें चाहिए है। बस हमें ये सिर्फ दो तीन ही चीज़ें चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो साथ में आपने देखना है कि आपका जो amplifier में आप कहाँ पर इसके लिए जगह बना सकते हैं। तो जैसे देखिए इसमें मार्किंग हो रखी है, तो इसमें पता नहीं पहले किसी ने निकाल लिया या मेरे पास तो इसी कंडीशन में आया है। तो हम आप देख सकते हैं जैसे ये इसी के साइज़ की मार्किंग है जहाँ पे, तो मैं इसको जो है कटर से काट के इसमें एक पूरा प्रॉपरली इसमें जगह बना लूँगा जिसमें ये फिट कर लें। तो अगर आप सामने नहीं रखना चाहते, अगर अंदर भी रखना चाहते हैं तो वो भी आपका जो है Bluetooth काम करेगा। तो हमने ये काट लिया है, तो ये इस तरह से कुछ फिट हो जाएगा हमारा। तो आप अगर काटना नहीं चाहते हैं तो इसको आप पीछे या साइड कहीं पे भी लगा सकते हो जहां आपका मन करे। चाहे तो इसको अंदर भी रख सकते हैं, लेकिन उसके लिए सिर्फ इसका जो है Bluetooth ही काम करेगा, क्योंकि फिर आपको अगर पेन ड्राइव वगैरह लगाते हो तो उसके लिए आपको ये खोलना पड़ेगा। तो ये हमारे जैक जो है इसमें मैंने लगा दिए हैं दोनों वायर्स के। तो हम इसको जो सुपर ग्लू एल्फी वगैरह जो भी आप इसको लगा के हम अच्छे से इसको हम जोड़ सकते हैं। अगर आप चाहो तो इसमें नट भी लगा सकते हो, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये इससे बहुत अच्छा फिट हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा पैनल जो है हमने चेसी में फ़िट कर लिया। तो अब हम जो हमारा वोल्टेज रेगुलेटर है अठहत्तर जीरो पाँच उसके लिए जगह बनाएंगे। तो आपने देखना है कि ऐसी जगह फिट फिट करें यहाँ पे हमारी जो पावर वायर जो है लग जाए। तो ये देखिए हमने इसको नट के साथ कस दिया है बॉडी के साथ। इससे ये फ़ायदा होगा कि ये थोड़ा ठंडा रहेगा। तो आगे आप देखिए मैंने ये इसमें थोड़ा मार्किंग कर दिया आपको समझाने के लिए। तो इसमें आप जैसे देख सकते हो एक साइड हमारा जो है 12 वोल्ट इन आएगा, सेंटर में ग्राउंड जो कि माइनस, और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं 5 वोल्ट ये हमारा आउट निकलेगा। तो इस तरह से आपने ये कनेक्शन करने हैं। तो ये बड़े ध्यान से आपने देखना है, क्योंकि अगर आपने वायर्स कोई उल्टा सीधा लगा दिया तो आपका पैनल जो है जल जाएगा। तो दोस्तों अभी हम देखेंगे कि हमें इसमें 12 वोल्ट जो सप्लाई है जहाँ 24 वोल्ट सप्लाई कहाँ से मिलेगी? तो ये इस तरह का उसमें पैनल लगा होगा जिसमें डायोड और कैपेसिटर लगे होंगे। तो देखिए ये कैपेसिटर 25 वोल्ट का है, तो इसमें ये 12 वोल्ट का सिस्टम बना हुआ है। तो ये जो रेगुलेटर है ये 24 वोल्ट तक काम करता है। अगर आप, आपके पास 24 वोल्ट का amplifier है तब भी आप इसमें ये रेगुलेटर लगा सकते हो अठहत्तर जीरो पाँच। तो चलिए हम पहले मीटर को डीसी मोड पे रखेंगे 20 वोल्ट पे, तो चेक कर लेंगे कि हमारे जो है ट्रांसफार्मर में कितनी वोल्टेज आ रही है। तो देखिए ये हमने माइनस और प्लस दोनों में लगाएंगे तो आप देख सकते हैं इस, इसमें 18 वोल्ट के लगभग आ रहा है। तो इसमें हमारा जो है आराम से जो है इसमें सप्लाई हमारी 5 वोल्ट की बन जाएगी, क्योंकि पैनल को जो है वो 5 वोल्ट की सप्लाई चाहिए। तो इसके लिए हम दोनों एक रेड और ब्लैक कलर की वायर्स लगा लेंगे नेगेटिव और पॉजिटिव के लिए। तो दोस्तों जब भी आपने इस तरह का काम करना है तो ये ध्यान रखना है कि कहीं पीछे से आपका amplifier जो है ऑन ना हो तो उस शॉक लगने का भी खतरा रहता है, तो उसका आपने अच्छे से ध्यान रखना है। जो भी काम करना है पीछे से इसकी जो है मेन लाइन जो है काट के काम करना है, ऐसा ना हो कि इस चक्कर में आपको कहीं शॉक वगैरह लग जाए। तो चलिए हम ये हमारी जो है 18 वोल्ट की सप्लाई आ रही है इसमें, तो ये हमारी दोनों वायर्स लग गई नेगेटिव और पॉजिटिव। तो ये देखिए ये दोस्तों बहुत ही आसान है, इसमें कोई इतना ज़्यादा बड़ी साइंस नहीं है। अगर आप थोड़ा सा वीडियो ध्यान से देखेंगे तो आप ये खुद घर पे कर सकते हो। तो देखिए ये हमने इसमें प्री सोल्डरिंग कर ली। तो जैसे मैंने आपको बताया था ये हमारी इनपुट इसमें 12 वोल्ट आ जाएगी और सेंटर में हमारी ग्राउंड आ जाएगी, नेगेटिव वायर जो हम बोलते हैं। तो अब इसको हम चेक कर लेंगे लगा के। तो देखिए ये हमने सेंटर में रखा माइनस, और एक साइड आप देख सकते हैं 18 वोल्ट आ रही है और दूसरी तरफ ये देखिए 5 वोल्ट। तो हमारी जो है पैनल की सप्लाई जो है तैयार हो गई है 5 वोल्ट की। तो अब हम इसमें पैनल के लिए जोड़ेंगे। तो आपने क्या करना है, पैनल में भी पहले देखना है कि कहाँ पे हमारी, ये आप देख सकते हैं एक साइड 5 वोल्ट लिखा है और दूसरी साइड ग्राउंड। तो इसमें भी वायर में देखिए मार्किंग है, जो मार्किंग वाली साइड है वो ग्राउंड है, ये देखिए। तो हमने क्या करना है, जो जिस पे वायर पे मार्किंग हुई है वो हमें ग्राउंड में लगानी है। तो ये देखिए हमारी मार्किंग वाली वायर जो है सेंटर में आ गई ग्राउंड में। तो वैसे आप ग्राउंड कहीं से भी ले सकते हैं, बॉडी के साथ भी लगा सकते हैं, तो अच्छा होगा आप यहीं से लगाएं। और दूसरी वायर जो हमारी 5 वोल्ट आउटपुट है, तो ये देखिए हमारी वायर्स जो है लगकर तैयार होगी। एक बार फिर देख लीजिए, एक तरफ हमारी 12 वोल्ट इन आ गई, सेंटर में ग्राउंड आ गई दोनों की कॉमन, और दूसरी तरफ 5 वोल्ट आउट जो हमारे पैनल को जाएगी। तो ये देखिए दोस्तों हमारे कनेक्शंस लग चुके हैं। तो चलिए हम इसको ऑन करके चेक कर लेते हैं कि हमारा पैनल ऑन हुआ कि नहीं।
तो देखिए ये हमारा पैनल ऑन हो गया है। तो चलिए अब हम इसको, हमारा काम रह गया है जो कि हमें ऑडियो पे काम करना है। इसको ऑडियो कहाँ से हमने प्ले करवानी है, तो उसके लिए आपने क्या करना है, माइक वाले स्विच को कभी नहीं छेड़ना है। हर amplifier में एक जो है ऑक्स के केबल का कनेक्शन होता है ऑक्स का, तो वो वाले स्विच पे आपने क्या करना है, ये जो इस साइड वाली आप देख रहे हैं वायर, सेंटर वाली को नहीं, इस साइड वाली वायर को आपने हटा देना है। अगर नहीं भी हटाएंगे कोई बात नहीं, इससे क्या हो गई आपकी ऑक्स वायर और ये दोनों इकट्ठी काम करेंगी। तो इसमें हमें ऑक्स वायर नहीं लग चाहिए क्योंकि ऑक्स केबल से ये हमारा मोबाइल से हो जाएगा। तो इसमें हम क्या करेंगे कि एक साइड ये हमारा जो मेन है सिग्नल वाली आ गई, सिग्नल इनपुट करेंगे यहाँ पे। आपने याद रखना है कि सिग्नल इनपुट पे जैसे हमने ग्रीन वायर लगाई है तो इसके साथ ही हम दूसरी साइड पे ये जो हमारी नेगेटिव वायर आई होती है तो हम एक नेगेटिव ले लेंगे। इससे क्या होगा, एक तो थोड़ा इसमें नॉइस जो आती है सिंगल वायर में, आइडियो वाली वायर में कई बार नॉइस आ जाती है तो उसका भी थोड़ा कम हो जाएगा और साथ में हमें ये ग्राउंड मिल जाएगा। तो इस तरह आप देख सकते हैं ये सेंटर वाली वायर जो होती है ये ग्राउंड होती है नेगेटिव, और दोनों साइड जो है लेफ्ट राइट Channel होता है। तो इसके लिए ये amplifier जो है मोनो amplifier है, तो हम सिर्फ एक साइड से ही लगाएंगे तो उससे हमारा काम चल जाएगा। तो ये देखिए हमने सेंटर में जो है ग्राउंड वाली लगा दी और दूसरी जो है ग्रीन सिग्नल वाली। तो दोस्तों हमारे जो सारे कनेक्शंस हैं वो लगकर रेडी हो गए हैं। हमने इसके साथ आप देख सकते हैं ये मैंने यूनिट ड्राइवर जो है कनेक्ट कर लिया है। तो अब हम इसको चेक करके देखेंगे कि ये हमारा किस तरह का बजता है। तो उसके लिए मैं यूट्यूब से कोई नॉन कॉपीराइटेड प्ले करूँगा, क्योंकि अगर सॉन्ग वगैरह लगाएंगे तो उसमें साउंड आ जाती है। ये देखिए एफएम साउंड हमारी चालू हो गई। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें अपना मोबाइल जो है कनेक्ट कर लेंगे। तो उसके लिए जैसे हमने इसको Bluetooth मोड पे कर दिया है पैनल को, तो अब हम इसको सर्च करेंगे कि इसका क्या नाम आता है। तो देखिए ये हमारी पहले की यूज़ वो है, इसको नहीं, हमने सबसे नीचे चले जाना, वहाँ पे आई होगी। तो ये देखिए बी टी वी नाइन जो है ये वाली है। तो इसको हम क्या करेंगे, अभी पेयर करेंगे। तो देखिए हमारी पेयरिंग हो रही है और ये पेयर हो गई। तो उसके बाद हम इस पर कुछ बजा के आपको दिखाते हैं। तो चलिए ये देखिए हमारी कनेक्टेड है। तो अब हम यहाँ पे कुछ कॉपीराइट सॉन्ग बजा के इसको चेक करेंगे।
तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसी ही वीडियो मैं देता रहूँ। तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।